नमस्कार दोस्तो हमारे यूट्यूब चैनल ग्यान दो नोलेज में आपका हर देख स्वागत है दोस्तो आज हम आपको बताएंगे घर के कलेह को ख़तम करना चाहते हैं तो करेए चार असान उपाए उस दो हर इनसान चाहता है उसका जीवन सुकी हो ऐसा जीवन जो परिशानी, कलेह, तुरुखटना आदिस से मुक्त होकर धन, धन्य, सुक, शान्ती और प्रेम से भरपूर हो तो ऐसे जीवन के लिए जुरूरी है ऐसे उपाए अपनाए जाएं जिनसे आपकी घर में सुक और शान्ती आए तो इनी चार उपायों के बारे में आज आपसे चश्चा करेंगे जिनसे आपकी घर में सुक और शान्ती होगी और साथ ही सुम्रिधी का भी वास होगा तो आगे की जानकरी बढ़ाने से पहले हम आपसे आगरा करेंगे कि किरिपे आप हमारे चैनल को जुरूर सब्सक्राइब कर ले क्योंकि इसी चैनल के मात्यम से हम जोतिश और वास्तर से सबंदित पर सभी परकार की जानकरी लेकर आएंगे जिने आप अपने जीवन में अपना कर अपनी जीवन के कश्टों दुखों और मसीब्तों को दूर कर अपने जीवन और घर संसार को सुख में बना सकें तो आए बात करते हैं इन चार उपायों से जिन से दूर होता है घर का कलह और आने लगती है सुख वा शान्ती पहला उपाय है घर में हर पुर्णिमा को सत्य नरान्य भगवान की कथा करें या करवाएं और विश्णु लक्ष्मी जी को हलवे का भोग लगाएं दूसरा उपाय अपने बेडरूम में राधा कृष्ण की रास करती ही कोई तस्वीर लगाएं इससे पती पतनी में आपस का प्रेम बना रहता है जीवन में माधुरे आने लगता है तीसरा उपाय है शनिवार को तेल का दीपक लगाग जला कर घर में सुंदर कांड का पाट करें चोथा उपाय एक चुटकी सिंदूर ये उपाय महलाओं के लिए एक चुटकी सिंदूर अपने पती के सेराने रखें और सुबह वे सिंदूर अपने मांग में भर ले तो पत्धी पतनी का दम पत्थे जीवन खुशाल बना रहेगा जिहां इस उपाय से आपके पती पत्नी के सवंदों सवंद पहले से बहुत मजबूत होते हैं उनमें प्रेम बना रहता है और जीवन खोशाल होता है तो दोस्तो ये थी आज की ये विशेश जानकारी अमीद है आपको पसंद आई होगी अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जुरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तो मिलेंगे अगले वीडियो में एक नई रोचक और महत्तपु जानकारी के साथ तब तक लिए आगया चाहेंगे परमात्मा आपकी सभी मनोकामनाओं को पूरा करें इस याशा के साथ आपसे इजाज़त चाहेंगे नमस्कार